हेलो एवरीवन गुड मॉर्निंग तो चलिए इस वीडियो में देखिए अपको हम लेनीर एक्वेशन इन्टू वारियवल से कुछ बेसिक कोशन्स लिया मैंने और इस टाप कोशन्स आपके बूकर काफी ज्यादा होगा देखिए इसको कैसे स्वल्ब करेंगे एकदम सिंपल कोशन्स है अपको यहां पर हमने positive questions लिखा है टोटल को स्कोशन्स को आकड करना क्या हैzon करना नहीं यहां पर यहां पर जू है आपको को हाँ आशारा कि express each all the following equations जितने भिए following equations है सब को express करना हैं मतलब बदलना है in the form of ax plus by plus c is equal to 0 म disclosure इस standard form में इसको convert करना है, जैसे कि आप लोगे पता होगा, कि linear equation in two variable का जो standard form होता है, वो होता है, ax plus by plus c is equal to 0, लेकिन उसके complete definitions में आपको हम a, b does not equal to 0 को condition बता आये थे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर सिर्फ आपको इस form convert करना है, भले a और b 0 हो जा, उसस से आपको indicate करना है, बताना है क्या, the value of a, b, c, in each case, सभी questions में a, b, c का value बताना, ठीक है, देखिए, थोड़ा से बनाते है, एक्टर, उसके बाद आपको हम फिर समझ बाद आजागा, कि लिए रूप से, चलिए, जैसे questions में first की बात करें, ठीक है, तो first number की अगर हम बात करें यहां से, एक लाइन से start करते है, first number की, तो देखिए, first में क्या है, x is equal to 6 है, देखिए, आपको क्या लाना है, कि कौन से formula ले जाना है, ax plus by plus c के formula लाना है, है न, तो आपको जो है, simply आप इससे क्या करेंगे, कि यह जो 6 है, 6 को आपकी RHS से किदा ला लेजे, LHS में ला लेज चाहता, 0 बच गया, अभी भी यह इस form में नहीं गया, नहीं गया, तो देखो, क्या करना होगा, कि x को ऐसे ही रहने देते है, ठीक है, x बाला terms, तो हमको क्या है, कि ax plus by plus c is equal to 0 का formula लेना है, ठीक है, तो हमको x बाला, x बाला terms है, वो तो यहां मिल रहा है, coefficient of x, यहां पे a है और यहां, coefficient of x, 1 है, जब कुछ नहीं है, यहां पे जब y वाला terms इसमें नहीं है, तो y वाला terms नहीं है, तो plus डालके 0 into y लिख देंगे, 0y, क्योंकि 0 से multiply कर देंगे, क्या करेंगे, 0 से अगर हम इसमें multiply कर लेंगे 0y को, तो फिर से 0 हो जाएगा, और 0 फिर add करेंगे, तो उ minus 6 को bracket में कर लेते हैं, is equal to 0 हो गया, अब यहां पे जो, यह जो questions में given था, x is equal to 6, इसका general form यह जो है, इस form में यह आ गया, दख लो, ax plus by, plus c is equal to 0 का form में आ गया, अब यहां लिखेंगे, on comparing, ठीक है, on comparing, comparing to, ठीक है, किस से compare करना होगा, comparing to, ax plus by plus c is equal to 0, इससे अगर हम compare करते हैं, इससे compare करते हैं, then we get, then we get, अगर हम इससे compare करते हैं इसको, तो compare करने के बाद क्या मिलता है हमको, x का coefficient यहां 1 है, और यहां x का coefficient a है, मतलब a के जगह पर क्या है, a के जगह पर यहां पर 1 है, a is equal to 1 मिल जागा, ठीक है, comma, b is equal to क्या मिल लेगा हमको, 0, और c is equal to minus 6, इस questions को यहां पर solve हो गया, ठीक है, होब किया कोई चीज समझे माग गया होगा, चली, अब देखते हम लोग कुछस नमर सकेंड को, सकेंड में क्या है, सकेंड तो और ज्यादा सिम्पल है, सकेंड है, रूट टू एक्स उसके बाद प्लस, रूट फाइव, रूट फाइव, रूट फाइव, वाई, इस इकॉल टू क्या है, सेवन है, तो सिम्पली सेवन को इधर ला लेंगे, तो सेवन ला लेंगे इधर, तो रूट टू एक्स प्लस, रूट टू, सॉरी, रूट फाइव, वाई, माइनस सेवन, इस इकॉल टू जिरो, देखो, थोरस यहां पे, यहां पे लिखना है, यह रूट सिर्फ two के उपर में है, एक्स के उपर में, रूट नहीं है, अचा, यह अगर इस फॉर्म में नहीं गया है, पलस पलस में यहां पे दिख रहा ना, तो इसको एक बार अगर हम लिख ले, रूट 2 x अप्लस क्या हो जाएगा रूट 5y अप्लस डाल करके माइनस 7 को ब्रैकिट में डाल देंगे ठीक है फिर यही लाइन लिखेंगे यहां जो लिखेंगे लाइन हम क्या ओन कंपेरिंग टू एक्वेशन एक एक्स प्लस बीवा प्लस इसकोल दिजीरो देन वी गेट त सब्सक्राइब ठीक है और लास्ट में सी इसकोल टू माइनस 7 निकल जाएगा ठीक है किलियर अब चलो अब देखते हम लोग एक जो है और को सब्सक्राइब करें ठीक है किसकी तो देखो बहुत सिंपल है उसके बाद जो है ना इसमें आगे स्वालीशन का मेथर के लिए आ ठीक है तो सिंपली इसमें क्या करना है 3x 7y को इधर ला लेंगे तो माइनस 7y is equal to 0 हो गया अब यहां पर कॉंस्टेंट टम सी वाला टम ही नहीं है तो सी वाला टम नहीं है तो क्या हो गया एक तो पहले तो इसको इस फॉर्मिल आने के लिए यहां पर हमको क्या करना होगा पलस पलस डालेंगे फिर माइनस 7 डाल करके वाई देंगे को दिक्कत है यहां पर नहीं न आप पलस 0 डाल दीजा इसकोल टो 0 कर दीजे अन कंपेरिंग एक्स प्लस बीवा प्लस से इसकोल टो 0 देन वी गेट ए इसकोल टो 3, b is equal to minus 7 and c is equal to 0 यह मिल जागा ना कंपेर करने के वाद आप छोड़ो एक कोश्स देखते हैं हम लोग लास्ट कर स्बाइबा आप कंदबन लगता होगा कि फर नमबर जो रहना काफी ज़दा हाड यहां-पलस काफी जजादा एजी यहां पर देख लीजए यहां क्या करना है कि जब यह आपको यह फ्रेक्शन्स वाला फॉर्म में होगा जबाई के फॉर्म में होगा तो इसको सीध्य आप ले लिजे पहले तो 3 2 को लसी म कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा 3 2 6 तो यहां उपर हो जाएगा 2x यहां हो जाएगा माइनस 3y is equal to क्या होगा 1 हो जाएगा अगर हम क्रोस मल्टिप्लिक्शन कर ले तो 2x माइनस 3y is equal to 6 हो गया ना सिंपल अब 6 को इधर ला लेना है तो 2x माइनस 3y माइनस 6 is equal to 0 इसको थोरा सब्सक्राइब करेंगे तो 2x प्लस माइनस 3y ठीक है अब प्लस डाल करके माइनस 6 को ब्रैकेट में डाल देंगे और 0 डाल देंगे is equal to 0 हो गया ना इससी को बस कुछ नहीं किया यहां पर सिदेख्या कि यह जो माइनस 3 है इसको मिने ब्रैकेट में डाल दिया और बीच में निकलेगा माइनस 6 निकल जाएगा ठीक है तो होप कि आपको यह चार कुस्स का सोलीशन समझ में आ गया होगा आपके लिए यह कुस्स नमर फाइव हम छोड़ रहे हैं आप फाइव नमर बना करेके मुझे आप कोमेंट करेंगे कि क्या आपको इसका एस्टेंडर फॉर्म म आपको लगता होगा इसमें जोने सीधे 4.5 इधर ला लेंगे तो हो जाएगा ऐसा नहीं होगा डेसीमल हटाना होगा ठीक है क्योंकि इस फॉर्मल आना है अभी जितने सारे कोस्ट बना है क्योंकि एक्जाम में आपको डिरेक्ट पॉइंट इधर डाल करके नहीं मिलेगा सब्सक्राइब क्योंकि यहां पर आपको डेसिमल को रिमूब करना होगा तो जैसे कि 3x प्लस 4y is equal to 4.5 है डेसिमल रिमूब करेंगे तो नीचे 10 हो जाएगा इसको cancel out करो के दूपर 9 ना नीचे 5 उसके बाद जिए क्रॉस मल्टिक्शन करने के बाद फिर सिंप्लिफाय करन इस फर्म में आज जाएगा ठीक है तो इसको solve करने के बाद ही पता चलेगा कि क्या आता है आप इसका answer मुझे बताएंगे comment में ओके मिलेंगे अगले वीडियो में तुम तक के लिए thank you